नमस्कार आप देख रहे हैं केलांचल टाइम्स और मैं हूँ आपके साथ सपना ठाकरा यह रुख करते हैं आज की खास ख़बर की योद नामांकन सभा में उम्रे जनसेलाव और नामांकन के बाद आयजित सभा में अपनी प्रतिक्रिया व्यप्त करते प्रदेश अध्याक्ष अखिलेश यादव नजर आए हैं उन्होंने क्या कुछ कहा है देखिए इस रिपोर्ट में परवेज जी आज के इस सभा के दुला महागटबंदन के प्रत्यासी कॉंग्रेस पार्टी से नमांकन करने वाले भागलपूर के लगातार दो दसक से ज़्यादा सेवा करने वाले मेरे भाई तुल्य आदर्निय अजीद सर्मा जी मन पर उपलसी तभी अभी अपना भासन समाप करके बैठे कॉंग्रेस लेजिस्टेचर पार्टी के नेता आदर्निय सकील खान सहाब नाथ लगर के समानित बिधायक अली असरफ सहाब अजीद बाबो का आपके सामने जोड़ार भास करने वाले समानित बिधायक पुर्व सांसद पुर्व मंत्री गुदेव चोधरी जी जमालपूर के समानित बिधायक अजेश सिंग जी और अंगाबाद के समानित बिधायक अनंद संकर जी बक्सर के लोग पुर्व और कर्मट बिधायक संजे तिवारी उर्व मुन्ना तिवारी जी कॉंग्रेस पार्टी की समानित बिधायका प्रतिमा दास जी आदर निये बुन्नू चोधरी जी विपिन यादो जी महेश जी पंकज सिंग जी कि राज्टी है जंतादल के और इस सभा का संचालन करने वाले अधेक्स्ता करना है तो गलत पहले दुच्छे में कर नहीं टोके राश्टी है जंतादल के सदारत में ये सभा हो रही थी मैंने पहले गल्दी से बोल दिया दापरवेश जी का नाम जंसेकर जी और इस मंज पर जितेंदर सिंग जी राश्टी है जंतादल बामदल और कॉंग्रेस पार्टी के सभी समानित देता और कारिकत्ता साथीगन इस नामंकन सवा में अजीद जी का उत्सा परदन करने आये सभी प्रफुद्ध अभिभाव को नौजवान मित्रों पत्रकार साथियों देवी ओएवन सजनों मैं जब आया था तो कोई लाम खुरसी खानी नहीं थी पूरा खुरसी भड़ा हुआ था और आज पास लोग सब खड़े थे अजीद सर्मा जी को आशिरवाद देने के लिए दूआ देने के लिए लेकिन मैं मैं समझ सकता हूँ कि दस बजे से लोग आये थे लोगों को भूप लगी होगी और खाने के लिए चले गए हुए भागलपूर में जो डिलिमेटेशन हुआ डिलिमेटेशन के बाद वीपूर और गोपालपूर का इनाका जुड़ा उसके बाद सभी चीजें बदल गई और मुझे अच्छी तरह से याद है कि लगातार 30-30 साल तक स्वर्जी भगव जाजात जी इस इलाके को रिपरजेंट करते थे और उसमें सिल्क सिटी के रूप में भागलपूर जाना जाता था यूट के रूप में बगल में कटिहार जाना जाता था और पुर्णिया जाना जाता था लेकिन आज सारा कुछ बदाई गया नहीं हाँ से सिल्क एक्स्पोर्ट हो रहा है ना सिल्क का उस सब पहले जैसा उत्तादम हो रहा है केवल खेती बाड़ी रह गई है लोगों के पार और खेती बाड़ी भी उस समय समाथ हो गई जब 2006 में भागतिये जंता पार्टी और नितीज कुमार का गटजोड का सरकार बना था 2005 में और APMC1 लागू हो असा पहली बाद APMC1 लागू होने के बाद बिहार के किसानों की आमदनी भी समाथ हो गई खेत खलियान में काम करने वाले लोगों को चाहे मज़ूर हो या किसान हो सब की आमदनी घट गई आज जमूई में पधान मंत्री जी आये थे जरूर लोगों के मन में ये सवाल होता होगा कि पहली बार जब आये थे तो उन्होंने वायदा किया था कि 2022 में हम किसानों की आमदनी को दुगना करेंगे लेकिन किसानों की आमदनी तो दुगना नहीं हुआ लागत खर्च जरूर किसानों का दुगना के बज़ाए चोगना हो गया और इसलिए खेट खलियान में काम करने वाले लोग इस सरकार से निरास हैं सबसे बड़ी समस्या इस सरकार में जो मैं देखा हूँ मैं एक दसक से जादा मेरा इस देश के पार्लियमेंट में काम करते हुए हो गया और ये जब मेरा कारेकाल समाप्त होगा तो 17 साल मेरा पार्लियमेंट में काम करने का अनुभव हो जाएगा विधान सवा में भी मैं पहले काम किया हूँ लेकिन ऐसी सरकार मैं कभी देश में देखा नहीं जिसमें महांगाई चरम पर हो गाओं में और घर में काम करने वाली माबानों से पूछा जाए उनकी क्या हालत है गरीबों के थाल से दाल और सबजी गाइब है केलांचल टाइम्स हर खबर पर हमारी नज़र